नमस्कार दोस्तों, मैं Study with rajan से राजन कुमार। यह आपको pratiyogita darpan के एक वर्ष का, जिसमें June to March current affair शामिल किया गया है, इस के जरिए आप लोग अपना 67वीं bpsc प्री और cdpo के exam को धार दे सकते हैं। जितने भी खेल करंट अफेयर पूछे जाएँगे, जो हम इंपॉर्टेंट बताएँगे उसी में से पूछे जाएँगे, ठीक है। इसकी संभावना आपको 95% है और बहुत कम पॉइंट, जितना आप सोचे भी नहीं होंगे। बहुत सारा फालतू चीज आप अपने दिमाग में रख लेते हैं। यहाँ पे आप वीडियो एक बार देख के देखिए, आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। सोचिएगा बाप रे, हम कितना अधिक फालतू चीज याद करते हैं। ये हम नहीं कहते हैं, ये हमारा अनुभव कहता है कि कुछ ही सेक्टर है जहाँ से करंट अफेयर के लिए क्वेश्चन बनते हैं, बाकी सब फालतू होते हैं। ठीक, चलिए शुरू करते हैं हम, थोड़ा सा बकवास करते हुए, ज़्यादा नहीं। चलिए क्वेश्चन क्या, इसमें न्यूज क्या है, ये मार्च का करंट अफेयर होगा खेल कूद का क्यों, उसके बाद आपको फरवरी का फिर पीछे बढ़ेंगे, क्योंकि ऐसे बढ़ने से आपको जो, अ, करंट अफेयर नए बने हैं पुराने को रिकॉर्ड तोड़ के, तो वहाँ पे आप लोग सहूलियत फील कीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है आपको बांग्लादेश न्यूजीलैंड टेस्ट श्रृंखला। तो बांग्लादेश न्यूजीलैंड टेस्ट श्रृंखला जो है, इससे आपको कोई जरूरत नहीं है इसको याद करने का। ठीक है, इसको याद करने का कोई आपको आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट, नेक्स्ट न्यूज की तरफ हम बढ़ेंगे तो नेक्स्ट जो न्यूज होगा आपके लिए वो होगा यहाँ पे है क्या, तो टेस्ट क्रिकेट में भी कप्तानी छोड़ने की, छोड़ने की विराट कोहली की घोषणा। टेस्ट क्रिकेट में भी कप्तानी छोड़ने की विराट कोहली की घोषणा। अब देखिए टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट तीनों का कप्तान अब कौन बन चुके हैं, तो रोहित शर्मा बन चुके हैं। इतना याद रखिएगा, उससे ज्यादा आप लोग को याद करने की कोई जरूरत नहीं। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे तो यहाँ देखिए भारत, भारत दक्षिण अफ्रीका श्रृंखला, विराट कोहली की टेस्ट क्रिकेट में भी कप्तानी छोड़ने की घोषणा, वही बात है यहाँ पे। ठीक है, आगे आते हैं हम लोग। अब यहाँ पे आएँगे दूसरे न्यूज की तरफ बढ़ेंगे तो देखिए क्या है, थोड़ा सा पहले इसको देख लीजिए। ठीक, क्या देखना है, तो टाटा समूह अब आईपीएल का टाइटल प्रायोजक होगा। ठीक है, टाटा समूह जो होगा अब आईपीएल का टाइटल प्रायोजक प्रायोजक होगा, ये बात याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसने वीवो को रिप्लेस किया है, जो एक चाइनीज कंपनी है। ठीक, इसके लिए आपको जो भी भुगतान राशि होगा उसको भुगतान किया गया होगा टाटा के लिए। ठीक, तो उसको आपको जानने की कोई आवश्यकता नहीं है। छह सौ सत्तर करोड़ रुपए है तो ये नहीं पूछेगा, बस टाइटल प्रोजेक्ट कौन है आईपीएल का, तो टाटा हो गया, बस हो गया। इतना ही क्वेश्चन आपके लिए काफी है। और प्रसारण किसके हाथ में है आईपीएल का? तो वो स्टार स्पोर्ट्स के पास है। ये आपको रफली जानकारी के लिए याद रखना चाहिए, क्योंकि ये बहुत पुराना न्यूज़ है कि प्रसारण किसके हाथ में है, तो स्टार स्पोर्ट्स के पास है। ठीक है, तो यहाँ पे आया तो उसको जान लीजिए। ठीक, चलिए आगे हम बढ़ेंगे। चलिए यहाँ पे आते हैं, देखिए नेक्स्ट जो है आपको आईसीसी की वर्ष, आईसीसी की वर्ष 2021 की पाँच टीमें, ठीक, मतलब 2021 में टेस्ट खेले गए हैं, वनडे खेले गए हैं, टी ट्वेंटी खेले गए हैं, पुरुष के मैच खेले गए हैं, महिला के मैच खेले गए हैं। तो इस तरह से कुल पाँच साल के सबसे अच्छे टीम बने हैं विश्व के पूरा खिलाड़ी को मिला के। ठीक, तो इसको आपको जानने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये चीज़ क्या है, तो ये चीज़ जो है फालतू है। क्या है? फालतू है। इसमें आपके काम का कोई चीज़ नहीं है। नहीं पूछता है क्वेश्चन। हाँ, कप्तान कोई इंडियन बने रहते हैं ना, कोई टीम है जैसे टी ट्वेंटी का पुरुष का वन ईयर का टीम है, तो उसमें अगर भारतीय कोई कप्तान रहते तो उसको क्वेश्चन पूछा जाता है। लेकिन कप्तान नहीं, जनरल खिलाड़ी के रूप में शामिल किया गया है, तो उससे आपको कोई मतलब नहीं है। ठीक, यहाँ पे जो न्यूज है ये आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बन सकता है। ठीक, क्या है? तो विश्व कप जो है टी ट्वेंटी का 2022 वाला, ठीक है, 2022 वाला विश्व कप टी ट्वेंटी का तो कहाँ पे होगा? तो ऑस्ट्रेलिया में होगा। कहाँ पे होगा? ऑस्ट्रेलिया में होगा। ये बात याद रखिएगा। ठीक है, यह जो टी ट्वेंटी का विश्व कप है दो साल पर होता है। ठीक है, पिछला जो है 2020 में होने वाला था, लेकिन हुआ कब? कोविड नाइन्टीन के कारण एक साल डिले हो गया और ये आपको एक साल बाद आपको कब हुआ? तो 2021 में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? तो कुछ मैचें जो है शुरुआती मैच ओमान में खेले गए थे और प्लस यूएई में मैच खेले गए सभी। ठीक है, तो दो देश इसके आयोजक रहे दो हज़ार बाईस बीस वाला टी ट्वेंटी का। विजेता कौन था आप लोग को याद होगा, ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को हरा के इस ट्रॉफी पे कब्जा किया था। ठीक, चलिए अभी हो गया 2020 वाला, 2022 वाला, तो फिर 24 वाला कहाँ होगा? तो 24 वाला जो होगा वो आपको वेस्ट इंडीज के देश है वहां पे, और प्लस अमेरिका में यहाँ पे होगा। ठीक, इससे ज्यादा आपके लिए क्वेश्चन यहाँ पे नहीं बनेंगे। ये सब जो है फालतू चीज है। क्या है? फालतू चीज है। अगर क्रिकेट में आप इंटरेस्ट रखते हैं तो देखिए भारत का मैच किसके किसके साथ है, देखता भी है लोग, हम लोग भी देखते हैं, आप भी देखिए। ठीक, चलिए आगे हम बढ़ते हैं। आगे हम चलिए यहाँ पे ये हो गया, उसके बाद एक मिनट एक मिनट, हाँ अब आइए, क्रिकेट से इतना था तो क्रिकेट में आपको जो इम्पोर्टेंट है वो आपको बता दिए। एक जो है आपको कौन है, तो एक जो है आपको एस एस श्रृंखला कौन जीता है, तो ऑस्ट्रेलिया जीते हैं इंग्लैंड को हराकर। टेस्ट क्रिकेट में अब कप्तान कौन रहा, तो Rohit Sharma. T twenty one day में भी रोहित शर्मा कप्तान है। उसके अलावा आपको आईपीएल के टाइटल प्रोजेक्ट कौन है, तो टाटा है। बस इतना ही याद रखिए। उसके बाद यहाँ पे हम आते हैं, इसके बाद टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 वाला कहाँ होने वाला है, तो ऑस्ट्रेलिया में होने वाला है। बीस वाला कहाँ हुआ था, ओमान प्लस यूएई में। और चौबीस वाला कहाँ होगा, तो वेस्ट इंडीज प्लस अमेरिका में। ठीक, इतना बात याद रखिएगा। आगे हम आते हैं, ठीक, यहाँ पे टेनिस का न्यूज होगा। क्या चीज का न्यूज होगा, टेनिस का। तो देखिए टेनिस में चार जो ट्रॉफी होते हैं वो वीवीआई होते हैं, सबको पता है, सबको पता है कि चार जो ट्रॉफी होते हैं वो वीवीआई होते हैं। कौन, तो ऑस्ट्रेलियाई ओपन, ऑस्ट्रेलियाई ओपन, उसके बाद फ्रांसीसी ओपन, उसके बाद लंदन या विंबलडन ओपन बोलते हैं, ठीक है, उसके बाद अमेरिकन ओपन। ये चारों वीवीआई होते हैं। उसके विजेता, उपविजेता, महिला और पुरुष दोनों को याद रख, चारों को याद रखना चाहिए, मतलब महिला पुरुष, विजेता उपविजेता, ठीक। लेकिन उसके अलावा भी कुछ कप, सभी नहीं, सभी नहीं, कुछ कप इंपॉर्टेंट होता है, उसमें आपको क्या है, A T P cup, A T P cup, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल्स, ठीक, एटीपी। इसको ये किस कौन खेलता है, तो पुरुष लोग खेलते हैं। कौन खेलता है, पुरुष खेलते हैं। तो इसके विजेता कौन बने हैं, इंपॉर्टेंट होगा आपके exam के लिए। क्या होगा, तो इंपॉर्टेंट होगा। फाइनल में स्पेन को दो जीरो से हराकर कनाडा इसके विजेता बने हैं, ठीक है। तो एटीपी पुरुष कप कौन जीता है, तो आपको कनाडा जीता है, ये आप याद रखिएगा। क्या कीजिएगा, याद रखिएगा। अब देखिए कोई मैच हुआ टेनिस का, उसमें अगर कोई भारतीय विजेता बन जाते हैं ना, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। उसमें अगर चार ट्रॉफी हम बताए हैं, उसमें अगर कोई भारतीय बीत गया, विजेता बन गया, तो बुझिए कि क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, ठीक है। और बाकी सब में विजेता भारतीय कोई बने हैं तो नॉर्मल होता है, जिसे इन नॉर्मल ही है, लेकिन इसको याद रखना चाहिए। एडिलेड इंटरनेशनल टेनिस में रोहन बोपन्ना और राम कुमार रामनाथ की जोड़ी का युगल खिताब, मतलब युगल विजेता बने हैं किस ट्रॉफी में, तो एडिलेड इंटरनेशनल टेनिस में, ठीक है। यहाँ पे ट्रॉफी का नाम याद रखने से बेहतर है, मतलब ये तो याद रखना चाहिए कि कौन जीते हैं, तो रोहन बोपन्ना और राम कुमार। उससे अच्छा होगा कि आप लोग एक और चीज याद रखिए यहाँ से, रोहन बोपन्ना और राम कुमार क्या खेलते हैं, तो क्या खेलते हैं, टेनिस खेलते हैं। एक क्वेश्चन पूछता है। सानिया मिर्जा भारत की टेनिस ही खेलती है, ठीक है। आजकल एक नाम आ रहा है बहुत ज्यादा चर्चा में, अंकिता, ठीक है, ये भी टेनिस खेलती है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे हम बढ़ेंगे।
अब आगे जो आप लोगों के लिए न्यूज होगा वो न्यूज क्या होगा, तो ये टेनिस हो गया, उसके बाद टेनिस में यहाँ हो गया, उसके बाद एक मिनट दोस्तों, एक मिनट, हाँ उन्हीं की फोटो है, ठीक। आगे आते हैं हम, हाँ ये है ऑस्ट्रेलियाई ओपन, जो चार जो ग्रैंड स्लैम होते हैं उसमें आपको ये पहला है, मतलब सबसे पहले चारों ग्रैंड स्लैम जैसे ऑस्ट्रेलियाई ओपन, फ्रांसीसी ओपन, लंदन ओपन और आपको अमेरिकन ओपन, उसमें सबसे पहले ऑस्ट्रेलियाई ओपन होता है जो जनवरी माह में खेले जाते हैं, जो आपके लिए मस्ट मस्ट वीवीआई होगा, विजेता का नाम और उप विजेता का नाम, ठीक है, मस्ट मस्ट वीवीआई होगा। अब यहाँ पे कहानी न पढ़ते हुए हम सीधे आ जाते हैं जो आपके exam के पार्ट रह सकते हैं वहां पे, ठीक है। तो यहाँ पे आइए, यहाँ पे ऑस्ट्रेलियाई ओपन जो जीते हैं वो कौन जीते हैं उसका नाम हम लोग उनका नाम जानने का प्रयास करते हैं, ठीक है। तो उनके नाम जो हैं वो क्या है, उन देखिए पुरुष विजेता कौन बने हैं, तो पुरुष विजेता जो बने हैं वो आपको राफेल नडाल बने हैं, ठीक है। कहाँ के रहने वाले हैं, तो स्पेन के। कहाँ के, तो स्पेन के, ठीक है। और उप विजेता का नाम भी याद रखिएगा, फेमस है डेनियल मेदवेदेव, कहाँ के हैं, रूस के, ठीक है। उसी तरह से आते हैं हम लोग महिला एक विजेता कौन है, तो ये आपको विजेता है एस एल बार्टी। कहाँ क्या खेलती है, टेनिस खेलती है, ठीक है। कहाँ के रहने वाली है, तो ऑस्ट्रेलिया की, ठीक। और आपको उप विजेता कौन है, तो डेनियल कॉलिंस, अमेरिका की है, ठीक। तो यहाँ पे ये चारों नाम आपके लिए वीवीआई होगा। अगर इसमें से भी, भी आप वीवीआई छांटना चाहते हैं तो पुरुष विजेता ऑस्ट्रेलिया ओपन कौन है, राफेल नडाल है। महिला विजेता ऑस्ट्रेलिया कौन है, तो आपको ऑस्ट्रेलिया के ही एस एल बार्टी है, ठीक है। एस एल बार्टी पहले क्रिकेट खेला करते थे, उसके बाद इन्होंने टेनिस में अपना करियर आजमाया और आज सक्सेस है, ठीक है। बाकी इन इन सब में आप कोई भारतीय खोजिए, मिलेगा तो ठीक है, नहीं मिलेगा तो इसको इग्नोर करके चलिए। क्वेश्चन नहीं पूछेगा, पूछेगा भी तो आपका लक खराब होगा, आप क्या कोई क्वेश्चन करके नहीं आएगा, ठीक है। स्मार्ट स्टडी कीजिए, मजा आएगा पढ़ने में, ठीक है। फालतू चीज पढ़ने से बचिएगा, जितना बचिएगा उतना ही आपका आगे सक्सेस रेट बढ़ते चला जाएगा, ठीक। चलिए अब हम आते हैं, ये हो गया ऑस्ट्रेलिया ओपन। उसके बाद थोड़ा सा पेज यहाँ से आते हैं, हाँ ये तो हो गया टेनिस हो गया, वहीं सब लिखा है, उन्हीं लोग का नाम लिखा हुआ है। आगे हम आते हैं, ये है बैडमिंटन। तो बैडमिंटन में क्या है? तो बैडमिंटन में है आपको इंडियन ओपन। इंडियन ओपन नई दिल्ली में हुआ है। विजेता कौन बने हैं? तो लक्ष्य सेन, ठीक है। विजेता कौन बने हैं? लक्ष्य सेन बने हैं, पुरुष के विजेता है, ठीक है। पुरुषों के विजेता कौन है? तो लक्ष्य सेन है। अब देखिए ये जो लक्ष्य सेन का नाम बना है, इंडियन ओपन के विजेता लक्ष्य सेन पूछे जाने की संभावना कम है, लेकिन एक क्वेश्चन जरूर पूछेगा कि लक्ष्य सेन जो है क्या खेलते हैं। क्या खेलते हैं दोस्त, आप ही लोग बताइए क्या खेलते हैं। तो ये खेलते हैं बैडमिंटन, ठीक है। अब, अब प्रमोद भगत भी बैडमिंटन खेलते हैं, ठीक है। और एक नोएडा के डीएम थे यशोधरा, आपको वो भी डीएम खेल, आपको बैडमिंटन खेल रहे थे, ठीक है। जो आपको ओलंपिक हुआ है टोक्यो पे, ठीक, पैरालंपिक खेल, उसमें स्वर्ण क्या कहते हैं, रजत पदक जीते हैं। उनका नाम आप लोग क्या है? तो सुहास एथिराज है, सुहास एथिराज नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। यहाँ पे हो गया, हाँ ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है, लेकिन ये वाला नाम याद रखिएगा कि इंडियन ओपन का विजेता कौन है, तो लक्ष्य बने हैं, ठीक है। महिला विजेता बनी है कोई विदेशी, उससे हमको कोई मतलब नहीं है। हाँ ये वाला जो है ना बहुत घातक है, बहुत घातक। एक क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, कौन सा क्वेश्चन पूछेगा तो अभी हम आप लोग को बता रहे हैं, ठीक है। ये Syed Modi international badminton badminton 2022 most most VVI कर लीजिए इसको। जिस तरह से आपको ऑस्ट्रेलियाई ओपन इंपॉर्टेंट है उतना ही वैल्यू इसको दे सकते हैं, ठीक है। चलिए हम आते हैं, आइए इसको देखते हैं, थोड़ा सा टू द पॉइंट देख लेते हैं, जो इम्पोर्टेंट है आपके लिए उतना ही हम बताएंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है आपके लिए, सबसे पहले कि पुरुष विजेता कौन बने हैं, ठीक है, किसका, तो इंडियन ओपन वाला ही है, इंडियन ओपन वाला आगे यहाँ पे भी तो लक्ष्य ने आपको बताइए किए हैं, ठीक है। महिला वाला में कोई इंडियन नहीं है तो इसको छोड़ दीजिए, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता है। हाँ ये वाला याद रखिएगा, पुरुष युगल विजेता कौन बने हैं, तो ये बने हैं सात्विक साईराज और सात्विक साईराज रक्की रेड्डी चिराग शेट्टी, मतलब रिक्की रेड्डी नाम याद रखिए या सात्विक साईराज रखिए, दोनों एक ही नाम है, मतलब एक ही आदमी का सब नाम है, और चिराग शेट्टी दूसरा नाम है, ठीक। तो ये चिराग शेट्टी क्या खेलते हैं, बैडमिंटन खेलते हैं। सात्विक साईराज क्या खेलते हैं, आपको बैडमिंटन खेलते हैं। सात्विक रेड्डी जैसे आपको बोलना है उसे बोल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। चलिए आगे हम आएंगे।
आगे हम आएँगे। चलिए यहाँ पे देखिए सैयद मोदी इंटरनेशनल बैडमिंटन, जो थोड़ा देर पहले हम लोग इनके बारे में चर्चा किए थे, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएँगे। क्या है, पुरुष एकल विजेता कौन है, तो फाइनल मैच नहीं हुआ, ठीक है, इसमें कोई इंडियन फाइनल में नहीं पहुँचा था, इसलिए इसका नाम आप लोग छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। महिला विजेता most most important PV Sindhu, ठीक है, और आपको उप विजेता कौन है, तो मालविका, भारत के ही हैं, दोनों आदमी के नाम याद रखिएगा, ठीक है। मालविका पूछ सकता है कि कौन सा खेल खेलती है, तो बैडमिंटन खेलती है, ठीक है। पीवी सिंधु अभी हाल ही में जो टोक्यो ओलंपिक हुए थे 2020 वाला, जो 21 में हुआ था, कोविड नाइन्टीन का लेट हो गया था, तो इसके कौन सा पदक इनको मिला था, तो इनको मिला था कांस्य पदक। कौन सा, कांस्य पदक, ठीक है। इसके पहले आपको 2016 रियो डी जेनेरियो वाला ओलंपिक में इन्होंने रजत पदक जीता है, याद रखिएगा, दो पदक अभी तक इनको मिल चुका है, ठीक। चलिए आगे हम बढ़ेंगे। चलिए अब हम आते हैं, चलिए तो यहाँ पे आपको पुरुष हो गया, महिला एकल विजेता हो गया, उप विजेता हो गया। और देखिए यहाँ पे एक और क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट बन सकता है, तो क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, तो आपके लिए है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, एक मिनट दोस्त, एक मिनट, हाँ वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि मिश्रित युगल विजेता देखिए कोई इंडियन है, ठीक है, ईशान भटनागर और आपको तनिषा, ठीक है, ईशान भटनागर और तनिषा, तनिषा क्रास्टो मिश्रित युगल विजेता बने हैं। इसमें सब अधिकांश भारतीय ही हैं, तो इन लोग का नाम आप लोग याद नहीं रख सकते हैं, केवल दो आदमी का नाम याद रखिए, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि सैयद मोदी इंटरनेशनल बैडमिंटन कहाँ होता है, तो ये होता है आपको इंग्लैंड में। कहाँ होता है, तो ये होता है आप लोग को इंग्लैंड में, ठीक। और महिला विजेता कौन, इंग्लैंड नहीं सॉरी लखनऊ में, कहाँ पे, लखनऊ में, ठीक। और महिला एकल विजेता कौन है, तो पीवी सिंधु है, ठीक है। उप विजेता कौन है, मालविका है। पुरुषों का फाइनल मैच नहीं हो सका था, ठीक है। चलिए आगे हम बढ़ेंगे, आगे इंपॉर्टेंट देखते हैं जो आप लोग के लिए कुछ खबर होगा तो, ठीक। आइए यहाँ पे भी थोड़ा सा एक न्यूज छोटा सा छोटा था हमसे, देखिए ये हो गया, ये हो गया, हाँ ये ऑस्ट्रेलियाई ओपन खेलने के लिए ये जो है दिया हुआ है कि ऑस्ट्रेलियाई ऑस्ट्रेलियाई ओपन खोलने के लिए ऑस्ट्रेलिया पहुँचे नोवाक जोकोविच को वीजा रद्द किया गया, ठीक है। नोवाक जोकोविच क्या खेलते हैं, तो टेनिस खेलते हैं, याद रखिएगा, क्या खेलते हैं, टेनिस खेलते हैं, ठीक।
ये इंपॉर्टेंट है, नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इनको कोविड नाइन्टीन के टीका नहीं लगाए थे और बोले कि हम नहीं लगवाएँगे, आप लोग जो करना है कर लीजिए। तो ऑस्ट्रेलिया ने इनका वीजा रद्द कर दिया और खेलने से मना कर दिया, ठीक है। कहाँ के खिलाड़ी हैं ये आप लोग पता करिए, ठीक है। आज कमेंट बॉक्स में हमको बताइए ताकि आप लोग को याद रह जाए। इंपॉर्टेंट नाम है, ठीक है। जैसे इंडी मरी हुए हैं, ई हुए, इन लोग का नाम इंपॉर्टेंट होता है, देश का नाम आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे हम बढ़ेंगे। आगे जो आप लोग के लिए न्यूज है वो क्या है, तो यहाँ पे विविध है। विविध में देखते हैं क्या है, मोस्ट मोस्ट वीवीआई जो विविधता है वो क्या है, मोस्ट मोस्ट वीवीआई है, ठीक है। जितना वीवीआई कर लीजिए उतना याद करके ही जाना है। क्वेश्चन एक क्वेश्चन यहाँ से आपके लिए रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। ये बात आप लोग मत भूलिएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा। अब देखिए क्या इसमें पढ़ना है, तो आपको पद्म पुरस्कार दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? पद्म पुरस्कार दिए गए हैं। एक मिनट दोस्ती, बहुत परेशान कर रहे हैं हमको। हाँ, क्या दिए गए हैं? तो पद्म पुरस्कार दिए गए हैं। देखिए जिसमें नौ खिलाड़ी और खेल परीक्षक शामिल हैं, इन लोगों का नाम याद रखिएगा। देवेंद्र झाझारिया क्या खेलते हैं? तो ये जेवलिन थ्रो करते हैं। जैसे नीरज चोपड़ा जो काम करते हैं वहीं ये भी काम करते हैं। इनको पद्म भूषण दिया गया, मोस्ट मोस्ट वीवीआई, ठीक है। चलिए उसी तरह से आते हैं हम सुमित अंतिल, हरियाणा के रहने वाले हैं। ये क्या करते हैं? थ्रोअर है, ठीक है। ये भी नीरज चोपड़ा वाले ही काम करते हैं। इनको पद्मश्री दिया गया। तो देखिए ये सब एक ही आदमी पद्म भूषण पद्म भूषण वाले हैं, नाम याद रहेगा देवेंद्र झाझारिया। बाकी सभी लोग क्या मिला है? पद्मश्री मिला है, ठीक है, ठीक। तो चलिए यहाँ पे आते हैं, सुमित अंतिल क्या खेलते हैं? तो जेवलिन थ्रो है। प्रमोद भगत क्या खेलते हैं? तो ये खेलते हैं आपको बैडमिंटन है, ठीक है, ठीक। चलिए ये बिहार के रहने वाले हैं, वैशाली के, यहाँ पे उड़ीसा के तरफ से खेलते हैं, उड़ीसा में परीक्षण लिए हैं, ठीक है। अब उड़ीसा के निवासी हो गए हैं, इसीलिए उड़ीसा दिया है, ठीक। चलिए नीरज चोपड़ा आपको ये क्या खेलते हैं? तो थ्रोअर ही है, आपको पता है, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था टोक्यो ओलंपिक में। शंकर नारायण मेनन जो है ये क्या है आपको कोच है, ठीक। फैजल अली डार जो है वो क्या है? मास्टर मास्टर मार्शल आर्ट के कोच है। वंदना कटारिया हॉकी महिला प्लेयर है, बहुत बहुत नाम इंपोर्टेंट है इनका, ठीक है। उत्तराखंड की रहने वाली है, बहुत ज़्यादा चर्चा में भी रही थी अब की बात। अवनी लखरा जो है आपको पैरालंपिक निशानेबाज है, जो दो मेडल मेडल जीती थी, आप लोग को याद होना चाहिए इनके नाम, ठीक है। नाम याद, एक आपको दो मेडल जीती थी पैरालंपिक में, मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्या करते हैं? तो निशानेबाज है, ठीक। और ब्रह्मानंद सखवालकर ये क्या है? फुटबॉलर है। तो ये सभी नाम इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, ठीक है। सभी नाम नौ के नौ नाम याद रखिएगा, और नौ के नौ नाम याद आपको याद करने का मन नहीं है, कोई बात नहीं। देवेंद्र झाझारिया का नाम याद रखिएगा, most most important. Sumit Antil के नाम प्रमोद भगत, नीरज चोपड़ा, ठीक है, और अवनी लखरा, वंदना कटारिया का नाम याद रखिएगा, आपका काम चल जाएगा। अब इतना याद रखिएगा तो तीन और नाम याद रख सकते हैं, हमको उम्मीद है, ठीक। चलिए आगे हम बढ़ते हैं नेक्स्ट।
जो न्यूज़ है आप लोग के लिए उसको देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट जो न्यूज़ है यहाँ पे, हाँ अब आएंगे हम लोग यहाँ शतरंज। चेन्नई के भरत सुब्रमण्यम जो है भारत के तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। ये नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि अभी हमारा exam होगा उसमें पूछा जा सकता है, ठीक। आगे आते हैं शतरंज यहाँ पे हो गया। उसके बाद हाँ ये मार्च का जो खेल करंट अफेयर था वो खत्म हो गया आपका। अब आते हैं हम सीधे फरवरी के करंट अफेयर। तो फरवरी में जो इम्पोर्टेंट है वो आपको हम बता रहे हैं, ठीक है। फरवरी में जो इम्पोर्टेंट है आपको बता रहे हैं हम आप लोग को। चलिए यहाँ पे आते हैं विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप। वाह वाह वाह, एक से एक करंट अफेयर मिल रहा है जो आपके exam के लिए वीवीआई है। क्या है? विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2021, ठीक है। इसके जो है आपको भारत के जो किदाम्बी श्रीकांत जो है वो क्या रजत पदक जीते हैं और लक्ष्य सेन को कांस्य पदक हो गया, छप गया क्वेश्चन, ठीक है। लक्ष्य सेन क्या खेलते हैं? बैडमिंटन, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे भी कांस्य पदक जीते हैं। उधर इंडियन ओपन में आपको पुरुष के विजेता बने, अभी बताए हैं जो दिल्ली में हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए श्रीकांत, किदाम्बी श्रीकांत जो है वो भी बैडमिंटन खेलते हैं, उनको रजत पदक मिला, ठीक है। और विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप नाम जैसे आएगा वैसे वीवीआई हो जाएगा, ठीक है। कहाँ हुए हैं? तो स्पेन में हुआ है। कहाँ हुआ है? तो स्पेन में हुआ है। ये बात आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब इसमें जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है उसको हम बता दे रहे हैं डायरेक्ट, ताकि आप लोग को फालतू फैक्ट रटने से बच जाइए लोग। चलिए यहाँ पे जो न्यूज होगा, हाँ यहाँ पे एक मिनट, एक मिनट, हाँ यहाँ पे सबसे वीवीआई आपके लिए जो है वो है कि इसके विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप जो स्पेन में हुआ है उसके पुरुष एकल विजेता कौन है? तो लोह कीन योक, लोह कीन योक। रजत कौन जीते हैं? तो श्री श्रीकांत किदाम्बी। और कांस्य कौन जीते थे? कौन जीते थे? लक्ष्य सेन। इतना तीनों याद रखिएगा, स्वर्ण पदक, रजत पदक और कांस्य पदक, ठीक है। अब देखिए क्या और भी कोई भारतीय जीता है? तो सबसे पहले जो भारतीय जीते थे विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप, उनका नाम था आपको प्रकाश पादुकोण। क्या नाम था? प्रकाश पादुकोण, ठीक है। अब आपको इनका नाम सुनते सुनते एक और पादुकोण का नाम याद आया होगा, वो है दीपिका पादुकोण। कौन है? दीपिका पादुकोण, जो प्रकाश पादुकोण की बेटी है, ठीक है, समझे। तो सबसे पहले भारत की तरफ से वीडियो विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में पदक, कोई भी पदक, चाहे स्वर्ण हो, कांस्य हो, चाहे रजत हो, कौन जीते थे? तो प्रकाश पादुकोण, ठीक है, कांस्य पदक जीते थे। उसके बाद पदकों का झड़ी लग गया, ठीक है। महिला में सबसे पहले जो पदक जीती वो आपको जीती थी देखिए यहाँ पे आपको बता दे रहे हैं हम उनके बारे में। हाँ देखिए प्रकाश पादुकोण क्या जीते हैं, तो ये जीते हैं आपको कांस्य पदक। उसके बाद देखिए सबसे पहले महिला जो थी ये युगल हो गया, ठीक है। आपको पीवी सिंधु भी जीत चुके हैं, साइना नेहवाल भी जीत चुके हैं। तो इन लोग का नाम आप, आप इन लोग का नाम याद मत रखिएगा, यहाँ से यहाँ से प्रकाश पादुकोण का नाम याद रखिएगा। और सबसे नीचे चल जाइए, अभी जो दो हज़ार इक्कीस के विजेता बने हैं किदाम्बी श्रीकांत और आपको लक्ष्य, उनका नाम याद रखिएगा, ठीक है। और जो स्वर्ण पदक विजेता है लोह किन वे, कौन है, लोह किन वेन, ठीक है, उन्हीं का नाम याद रखिएगा। लोह से लोहा याद रखिएगा, लोहा ने हरा दिया श्रीकांत को, ठीक। चलिए अब आते हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा और करंट अफेयर, खेल करंट अफेयर में फरवरी के करंट अफेयर से उसको हम बताते हैं। तो यहाँ पे आपको है, एक मिनट, बैडमिंटन से न्यूज खत्म हो गया लगता है, खत्म हो गया। अब आते हैं यहाँ से जो न्यूज है वो है विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप दो हज़ार इक्कीस में भारत को का, एक कांस्य पदक मिला है, ठीक है, कोई बात नहीं, एक ही कांस्य पदक मिला है, ठीक है। इसका आयोजन कहाँ हुआ ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट ये वाला अभी बताया है विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप है, इसका महत्व है लेकिन थोड़ा सा कम है, बहुत कम है, ना याद रहे तो भी काम चल जाएगा, ठीक है। तो विश्व बैडमिंटन जो आपको चैंपियनशिप हुए हैं उसके जो भारत को क्या मिला, कांस्य पदक मिला। कहाँ हुआ है, तो सर्बिया में हुआ है। कहाँ हुआ है, तो सर्बिया में, ठीक है। कौन कांस्य पदक जीते हैं, नाम याद रखिए, आकाश कुमार, ठीक है। चलिए आकाश कुमार क्या करते हैं, तब मुक्केबाज है। यहाँ से इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या है, तब मुक्केबाज है, ठीक है। चलिए चलिए नेक्स्ट जो आपके लिए है, इसमें राष्ट्रीय बिलियर्ड्स एवं स्नूकर चैंपियनशिप, इसका उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता है। यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा कि पंकज आडवाणी क्या खेलते हैं, ठीक है, तब बिलियर्ड्स से संबंधित है बस, ठीक है। इससे ज़्यादा आप लोग को कुछ नहीं, फेमस प्लेयर है वो। आगे आते शतरंज जो है, फीडे विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप कौन बने हैं, उनका भी नाम कोई खास इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक। हाँ ये याद रखिएगा कि भारत के डी गुकेश जो है, मुकेश करके याद रखिए या गुकेश याद रखिए, ये आपको शतरंज खेलते हैं और आपको कोनेरू हम्पी क्या खेलती है, तो शतरंज खेलती है, बस इतना ही। कौन स्थान मिला इनको उससे आपको कोई मतलब नहीं है, कौन स्थान मिला कोई मतलब नहीं है। डी गुकेश क्या खेलते हैं, तो शतरंज खेलते हैं, और कोनेरू हम्पी मोस्ट मोस्ट भी ये नाम है, क्या खेलती है, तो आपको शतरंज खेलती है, महिला है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं विश्व शतरंज शतरंज चैंपियनशिप मैग्नस कार्लसन लगातार पांचवी बार विश्व चैंपियन, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। चलिए।
एक मिनट दोस्त, हम्म आइए अब हम आते हैं ए, ये कौन सा न्यूज है? विश्व शतरंज चैंपियनशिप। विश्व शतरंज चैंपियनशिप जो था उसमें आपको मैग्नस कार्लसन लगातार पांचवीं बार विजेता बने हैं। याद है, नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। विश्व शतरंज चैंपियनशिप कौन जीते हैं? तब मैग्नस कार्लसन जीते हैं, ठीक है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कहाँ के खिलाड़ी हैं? तो ये आपको खिलाड़ी कहाँ के हैं आप लोग खुद बताइए हमको, ठीक। चलिए आगे आते हैं हम लोग। नेक्स्ट जो न्यूज आप लोग को होगा, एक मिनट, हम्म ये हो गया। उसके बाद इस पेज में हाँ क्रिकेट है, एक मिनट, क्रिकेट ये हो गया था। उसके बाद हाँ क्रिकेट है, तो क्रिकेट में क्या है, तो विजय हजारे ट्रॉफी कौन जीता है? याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। विजय हजारे ट्रॉफी कौन जीता है? तो ये आपको ट्रॉफी जो जीते हैं वो आपको जीते हैं तमिलनाडु और हिमाचल प्रदेश के बीच में फाइनल मैच हुआ था, जिसमें हिमाचल प्रदेश विजेता बना। कौन बना? हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु को हराकर, ठीक है। चलिए, ये जो है विजय हजारे ट्रॉफी जो है वो आपको ओडीआई फॉर्म में, मतलब 50 ओवर में होता है, ठीक है। इसी तरह से टी ट्वेंटी के लिए भी होता है और टेस्ट के लिए भी होता है। तो टी ट्वेंटी का जो मैच है उसको बोलते हैं सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, ठीक है। तो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी कौन जीता? तो उसको जीता कौन? तो उसको जीता तमिलनाडु। किसको हरा के? तो कर्नाटक को हरा के, ठीक है। लेकिन विजय हजारे ट्रॉफी जो वनडे के लिए होता है उसमें तमिलनाडु हार गया, किससे? कर्नाटक से नहीं, हिमाचल प्रदेश से। किससे हार गया? तो हिमाचल प्रदेश से हार गया। और टेस्ट के लिए कौन सा मैच होता है? तो उसके लिए होता है रणजी। क्या होता है? रणजी। जो अभी मैच खेले जा रहे हैं, अभी इसके रिजल्ट आएँगे बाद में, ठीक। इसके पहले जो 21 वाला जो है वो नहीं हुआ था आयोजन, क्योंकि कोविड नाइन्टीन का था, ठीक। चलिए अब आते हैं हम लोग, इतना बात समझ गए। तो आपको भारत में जो क्रिकेट का घरेलू मैच होते हैं उसमें आपको विजय हजारे ट्रॉफी ओडीआई के लिए 50 ओवर का, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 20 ओवर का, ठीक है, और रणजी ट्रॉफी टेस्ट के लिए, ठीक। और विजय हजारे ट्रॉफी कौन जीता? तमिलनाडु को हराकर हिमाचल प्रदेश। और आपको सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी कौन जीता? टी ट्वेंटी वाला, तो तमिलनाडु जीता। तमिलनाडु जीता किसको हरा के? तो कर्नाटक को हरा के, ठीक है।
उस, उसके बाद आपको रणजी वाला भी उसका आयोजन चल रहा है। ठीक, चलिए आगे हम आते हैं। ये हो गया आपका। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ़ बढ़ेंगे हम। तो नेक्स्ट न्यूज़ क्या है, यहाँ पे आपको देखते हैं। एक मिनट दोस्तों, ये हो गया आपका। चलिए थोड़ा सा, हाँ यहाँ पे क्या है, हिमाचल प्रदेश की टीम के कप्तान कौन है? तो ऋषि धवन है। उतना इंपॉर्टेंट नाम नहीं है कप्तान का, रहने दीजिए, छोड़ दीजिए। टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक बनाने वाले पहले भारतीय तेज गेंदबाज जो है हरभजन सिंह, उन्होंने क्रिकेट से संन्यास ले लिया। बस हरभजन सिंह क्या खेलते हैं? क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है, अब संन्यास ले लिया, बस इतना ही नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट थे। आगे हम बढ़ेंगे। आगे जो है पाकिस्तान वेस्ट इंडीज श्रृंखला है, कोई जरूरत नहीं है। पाकिस्तान वेस्ट इंडीज ओडीआई श्रृंखला से कोई जरूरत नहीं है। भारत ऑस्ट्रेलिया श्रृंखला, भारत न्यूजीलैंड श्रृंखला, क्या है? भारत न्यूजीलैंड श्रृंखला, ये भी आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं रखता है, ठीक है। ये एक मैच याद रखिएगा, रफली कभी कभी पगला जाता है आयोग ना, तो क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है। इसमें भारत के द्वारा एक टेस्ट मैच में विजय बना गया तीन सौ बहत्तर रन से, ठीक है, जो रनों की दृष्टि से भारत की अब तक की सबसे बड़ी टेस्ट विजय है, ठीक है। किसके खिलाफ भारत ने अब तक की सबसे बड़ी टेस्ट विजय रन के दृष्टि से किया है? तो क्या है, भारत ने न्यूजीलैंड के खिलाफ में कितने रन से? तो तीन सौ बहत्तर, दो सौ बहत्तर रन से। कितने रन से? दो सौ बहत्तर, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। चलिए आगे हम आते हैं। नेक्स्ट हम पॉइंट पे आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आपको मिलेंगे, हो गया, इधर हो गया, इधर क्रिकेट तो कर दिया हम लोग। हाँ, ये फुटबॉल में आइए तो महिलाओं के सीनियर राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप जो है, ठीक है, वो आपको विजेता उपविजेता का नाम याद रखिएगा रफली, ठीक है। तो ये आपको मणिपुर जीता है। महिलाओं के सीनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप कौन जीता है? तो मणिपुर जीता है। कौन जीता है? मणिपुर जीता है, ठीक है। किसको हरा के? तो रेलवे को हरा के। किसको हरा के? रेलवे को हरा के। ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे ये फीफा रैंकिंग, फीफा रैंकिंग में आइए तो दिसंबर दो हज़ार इक्कीस का है, मतलब साल के अंत का है, तो याद रखना चाहिए। सबसे मतलब प्रथम स्थान पर पुरुष में कौन है? तो पुरुषों में प्रथम स्थान पर आपको बेल्जियम मिलेगा और महिलाओं में कौन मिलेगा? तो अमेरिका मिलेगा। कौन मिलेगा? अमेरिका मिलेगा, ठीक। चलिए अब यहाँ पे भारत का क्या स्थान है इस रैंकिंग में? तो भारत के फुटबॉल टीम का जो स्थान है, रैंक है, वो आपको एक सौ 104 है। क्या है? 104। इतना बात याद रखिएगा। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे तो आगे आपके लिए जो न्यूज होगा वो होगा टेनिस। टेनिस में क्या है? तो हाँ, ये आपको रैंक जारी हुआ है, एटीपी रैंकिंग है जो वर्ष के अंत में हमेशा जारी होता है। तो प्रथम स्थान पे कौन बने हैं? तो प्रथम स्थान पे जो है वो आपको है नोवाक जोकोविच है। कौन है? नोवाक जोकोविच। ठीक है, कहाँ के खिलाड़ी हैं? तो सर्बिया के। ठीक, एक बार बस रैंकिंग याद नहीं रखना है बाकी लोग का, कुछ इंपॉर्टेंट नाम है जिसको आपको याद रखना चाहिए क्योंकि हमेशा ये खिलाड़ी चर्चे में रहते हैं। तो डेनियल मेदवेदेव क्या खेलते हैं? टेनिस खेलते हैं, रूस के हैं। ठीक है, अलेक्जेंडर जर्मनी की है, ये आपका नाम हमेशा मिलेगा आपको। ठीक है, उसके अलावा राफेल नडाल स्पेन के हैं। ठीक है, कहाँ के हैं? स्पेन के। ठीक, और रोजर फेडरर कहाँ के हैं? तो स्विट्जरलैंड के हैं, याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछेगा। ठीक, चलिए, राफेल नडाल कहाँ के हैं? स्पेन के, और रोजर फेडरर कहाँ के हैं? तो आपको स्विट्जरलैंड के, ये नाम याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अब हम आगे आते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पे आपको महिलाओं का भी इसी तरह से एटीपी रैंकिंग जारी हुआ है। डब्ल्यू महिलाओं का जो रैंकिंग है उसको बोलते हैं डब्ल्यू टी ए। तो इसमें आपको प्रथम स्थान किनको मिला है? तो एस एल बार्टी को मिला है, वहीं ऑस्ट्रेलिया वाली है जो ऑस्ट्रेलिया ओपन जीती थी। ठीक है, चलिए उसके बाद इनका नाम याद रखिएगा, गर्बिना मुगुरुजा का, स्पेन की है, टेनिस खेलती है। उसके बाद आपको बारबारा क्रेजसिकोवा, दो बार चार नाम पड़ेगा हो जाएगा, नाम इंपॉर्टेंट उतना नहीं है जितना होना चाहिए, बस एस एल बार्टी का नाम यहाँ से याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे हम बढ़ेंगे। तो आगे हम बढ़ते हैं तो यहाँ पे ही पेज हो गया, पेज पीछे आते हैं थोड़ा सा, हाँ यहाँ पे एक मिनट दोस्त, हाँ हो गया। चलिए, पुरुषों की सीनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप ये हॉकी के लिए है। तो आपको इसमें विजेता कौन बने हैं? तो विजेता बना है पंजाब, किसको हरा के? तो उत्तर प्रदेश को हरा के। मीडियम इंपॉर्टेंट है ना, वीवीआई है आना छोड़ के चल सकते हैं। ठीक है, तो पुरुषों के सीनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप कौन बने हैं? तो विजेता बना है पंजाब, किसको हरा के? तो यूपी को हरा के। ठीक है, चलिए महिलाओं की एशिया चैंपियनशिप है, महिलाओं की क्या है? तो नेक्स्ट जो न्यूज है आपके लिए वो है आपको महिलाओं की एशियन चैंपियनशिप। ठीक है, तो इसके विजेता कौन है? तो इसके विजेता जो है आपको जापान है। महिलाओं की एशिया चैंपियनशिप ट्रॉफी ये किस किसके लिए है? तो हॉकी के लिए है। उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन छोड़ के भी नहीं चल सकते, हॉकी के लिए है। ठीक है, विजेता कौन बना है? तो विजेता बना है आपको, विजेता बना है आपको जापान, किसको हरा के? तो ये हराया है दक्षिण कोरिया को। ठीक है, चलिए आगे आते हैं। ठीक है, जापान विजेता बना, किसको हराया? तो दक्षिण कोरिया को हराया। ठीक, चलिए आगे हम बढ़ेंगे। पुरुषों का जूनियर विश्व कप स्थगित, ना ना हुआ है, हुआ है, पुरुषों का जूनियर विश्व कप हुआ है और आपके लिए इम्पोर्टेंट भी है। ठीक है, क्या है आपके लिए? इम्पोर्टेंट भी है।
ठीक है, चलिए अब यहाँ पे हम देखते हैं इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है। ठीक, तो यहाँ पे देखते हैं ये हुआ कहाँ है, मोस्ट मोस्ट वीवीआई है। ठीक, तो ये जो हुआ है आपको भारत में भुवनेश्वर शहर में हुए हैं। ठीक है, कहाँ पे हुए? भारत में भुवनेश्वर शहर में। देखिए हॉकी का कोई भी आयोजन हो जो इंटरनेशनल स्तर पर हो, हो उसमें से अधिकांश जो मैच होते हैं भारत में भुवनेश्वर में ही होता है। ठीक है, तो नहीं है हॉकी का कोई बड़ा आयोजन का मैच पूछ रहा है विश्व कप के संबंधित जिसमें अंतर्राष्ट्रीय देश शामिल हुए हैं, तो आपको अगर नहीं पता हो तो उड़ीसा मार के चल सकते हैं। ऐसे जरूरी नहीं है कि उड़ीसा में ही होगा, इन संभावना अधिक बनता है कि उड़ीसा में होगा। ठीक, तो पुरुषों का जूनियर विश्व कप कहाँ हुआ है? भारत में हुआ है। दो हज़ार इक्कीस वाला कहाँ? तो भारत के भुवनेश्वर में हुआ है। अब यहाँ से आपके लिए क्वेश्चन पूछेगा कि इसके विजेता कौन बना है, तो इसके विजेता जो बने हैं वो आपको बना है अर्जेंटीना। कौन बना है? अर्जेंटीना। ठीक है, अच्छा बात है विजेता बना जितने, बस इतना ही नाम याद रखिएगा। और वो विजेता कौन रहा? तो वो विजेता हुआ, वो हुआ जर्मनी। ठीक, चलिए अब आगे हम आते हैं, क्या भारत का स्थान को रहा ये नहीं जानिएगा, इसको जानने की जरूरत आपके लिए नहीं है। ठीक है, उसको जानने की आपको जरूरत नहीं है। आगे आते हैं, आने वाला जो जूनियर विश्व कप होगा हॉकी का वो कहाँ होगा? तो होंगे आपको मलेशिया के कुआलालंपुर में। कहाँ होगा? तो मलेशिया के कुआलालंपुर में। ठीक, याद रखिएगा, इतना पॉइंट आप लोग हाईलाइट कर लीजिए खुद के कॉपी में। चलिए आगे हम बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। पुरुषों का एशियाई चैंपियन ट्रॉफी, पुरुषों का एशियाई चैंपियन ट्रॉफी, ये जैसे महिलाओं का हुआ है जापान विजेता बना है, उसी तरह से पुरुषों का एशियाई चैंपियन ट्रॉफी होगा, उसके विजेता कौन बने हैं? तो उसके विजेता जो बना है आपको, उसके विजेता बना है दक्षिण कोरिया। कौन बना है? दक्षिण कोरिया। ये बात आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, और भारत का इसमें तीसरा स्थान भारत का बना है। ठीक है, तीसरा स्थान कौन किसका है रहा? भारत का रहा। पाकिस्तान को हरा के भारत तीसरा स्थान पर कब्जा किया। चलिए आगे आते हैं। ठीक, यहाँ पे हो गया, देखिए एशियाई चैंपियन ट्रॉफी के विभिन्न आयोजन विजेता उपविजेता दो हज़ार इक्कीस वाला कहाँ हुआ है? तो ढाका में हुआ है, पुरुष का है। ठीक है, ढाका में हुआ है। और इसके विजेता कौन है? तो विजेता है दक्षिण कोरिया। ठीक है, वो विजेता कौन है? जापान है। और भारत तीसरा स्थान पर रहा। तो इसके विजेता का नाम आप लोग याद रखिएगा। क्या याद रखना है? विजेता का नाम। ठीक, चलिए आगे हम आएंगे, आगे आते हैं। एक मिनट दोस्तों, हाँ ये इंपॉर्टेंट है तो इंपॉर्टेंट न्यूज थोड़ा देर बताते हैं। राष्ट्रीय चैंपियनशिप, इसका आपको आवश्यकता नहीं है, यहाँ पे आइए। ये जो पेज है इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये जो पेज है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो यहाँ पे आप क्या पढ़ना चाहिएगा, तो यहाँ पे देखिए ये जो है टेनिस में वर्ष 2021 की सभी चार ग्रैंड स्लैम स्पर्धाओं में विजेता और विजेता, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया दो हज़ार ऑस्ट्रेलिया ओपन तो हो गया, ठीक है। आने वाला जो exam है bpsc में, उस जब आए उस जब exam होगा तो 22 वाला आपको फ्रांसीसी ओपन भी हो चुके रहेंगे, ठीक है। 22 वाला आपको फ्रांसीसी ओपन भी हो चुके रहेंगे, लेकिन क्वेश्चन अगर पहले सेट हो गया तो उसमें पूछेगा कि फ्रांसीसी ओपन 2021 के विजेता, वो विजेता, महिला विजेता, पुरुष विजेता, इस टाइप से, ठीक है। और नहीं तो 22 वाला हो जाएगा तो उसके बाद क्वेश्चन पूछे सेट होगा तब ये नहीं पूछेगा, ठीक है। तो अभी आप लोग ये चारों याद रखिए और इसका 22 का भी याद रखने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि exam का डेट बार बार बढ़े हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑस्ट्रेलियाई ओपन सबसे पहले देखते हैं, ठीक है। तो पुरुष में विजेता कौन बने हैं, तो आपको नोवाक जोकोविच बने हैं, ठीक है। फ्रांसीसी ओपन के भी पुरुष विजेता नोवाक जोकोविच है, ठीक है। और विंबलडन टेनिस जिसको लंदन ओपन भी कहते हैं, उसके विजेता कौन है, नोवाक जोकोविच ही बने हैं। और आपको अमेरिकन ओपन जो है उसके विजेता कौन बने, तो डेनियल मेदवेदेव बने रूस के, ठीक है। किनको हराकर, तो नोवाक जोकोविच पिछले जो तीनों ग्रैंड स्लैम जीते थे उनको हराकर इसमें विजेता बने हैं, ठीक। चलिए अब आते हैं वो विजेता का नाम आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया ओपन को विजेता डेनियल मेदवेदेव रूस की खिलाड़ी है। और आपको स्टेफानोस सी सित्सिपास, ये आपको ग्रीस के खिलाड़ी है, वो विजेता है आपको फ्रांसीसी ओपन के। और माटेयो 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 बेरेटिनी है, वो आपको वो विजेता है। और नोवाक जोकोविच जो अमेरिकन ओपन के विजेता है। तो विजेता नाम उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, विजेता वाला नाम आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। चलिए महिला विजेता में हम आते हैं, तो महिला विजेता में आपको विजेता कौन है, तो ऑस्ट्रेलिया ओपन के 2021 वाले नोवाक जोकोविच, और 2022 वाला पूछे तो आपको एस एल बॉटी, कौन है, एस एल बॉटी, ठीक है। अब आते हैं फ्रांसीसी 2021 के विजेता कौन है, तो बारबोरा क्रेस्किवा, ठीक है, चेक गणराज्य के खिलाड़ी है। और विंबलडन टेनिस कौन जीती है, तो एस एल बार्टी जीती है, ऑस्ट्रेलिया की है, ठीक है। और ये नाम मोस्ट मोस्ट वीवीआई है, अमेरिकन ओपन के विजेता कौन है, एम्मा रादुकानु। कौन, एम्मा रादुकानु, ब्रिटेन की रहने वाली है, मोस्ट मोस्ट वीवीआई है, ठीक है। और हराई किसको है, ये भी इंपॉर्टेंट है, लैला फर्नांडिस की, कहाँ के रहने वाली है, कर्नाटक का। दोनों याद रखिएगा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, समझे, याद रखिएगा। चलिए बाकी सब में कोई भारतीय शामिल नहीं है, तो आप लोग आराम से छोड़ के निकलिए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। चलिए अब हम आते हैं, आपको देखते हैं, ये भी फरवरी का न्यूज है या ये भी फरवरी का न्यूज़ है, फरवरी में लगता है खेल घटनाक्रम ज़्यादा हो गए हैं, ठीक है। चलिए तो फिर भी हम बहुत कम चीज़ आपको याद करने के लिए बता रहे हैं, सब तो बता नहीं रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको है टेनिस से संबंधित है डेविस कप। बाप रे बाप, इसका तो इम्पोर्टेंट इतना अधिक है कि पूछा नहीं जा सकता है, समझे, पूछा नहीं जा सकता है कि आप याद कीजिए नहीं, जैसे मिले डेविस कप हुआ वैसा ही आप क्या कीजिए रट जाइए, ठीक है। तो डेविस कप किस खेल से संबंधित है? टेनिस से। डेविस कप किस खेल से संबंधित है? टेनिस से, ठीक है। और आज 2000 आपको एक बीस इक्कीस का विजेता कौन है? तो विजेता है रूस। किसको हरा है? तो क्रोएशिया को हरा है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। इसी तरह से बैडमिंटन में होते हैं थॉमस कप, उबेर कप, ठीक है। Thomas cup, Uber cup badminton से संबंधित है, मोस्ट मोस्ट भी होता है। थॉमस कप पुरुष के लिए होता है और उबेर कप महिला के लिए होता है। ये बात कहीं लिख लीजिए आप लोग, ठीक है। तो डेविस कप के विजेता कौन है? कौन है? रूस है। कौन है? रूस है। डेविस कप के विजेता रूस है। कौन है? रूस है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, समझे, बहुत ज्यादा। इसको आप लोग इग्नोर करके नहीं चल सकते, ठीक है। विश्व टेबल टेनिस चैंपियनशिप, ठीक है, अधिकांश इसमें पदक जो जीते हैं चाइना वाले जीते हैं, ठीक है। कोई भारतीय पदक विजेता नहीं है तो हम लोग इसको छोड़ के चलेंगे, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रखता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो है आगे आते हैं, कोई चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, इंपॉर्टेंट होंगे तो हम बता देंगे। चलिए एक चीज याद रखिएगा कि पूनम यादव किस खेल से, पूनम यादव टेनिस से भी खेल संबंधित है और पूनम यादव ये जो है आपको भारोत्तोलन से संबंधित है। नहीं, ये पूनम यादव छोड़ दीजिए, इनका इंपॉर्टेंट कोई नहीं है, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए आगे आते हैं, चलिए छोड़ दीजिए इसको। फार्मूला वन रेस ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग जितना इंपॉर्टेंट इसको कर लीजिए उतना इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है आपको बताते हैं, थोड़ा देर सब्र कीजिए, सब्र कीजिए। देखिए क्यों इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले देखिए ये जो है लाइन हेडलाइन पढ़ते हैं हम, तो हेडलाइन में हमको क्या मिलता है, रेड बुल टीम के मैक्स वार वार्टोपेन फार्मूला वन रेसो के वर्ष 2021 के विश्व चैंपियन, ठीक है। चलिए तो वर्ष 2021 के विश्व चैंपियन कौन बने हैं, तब आपको बने हैं आपको मैक्स वाट वर्स्टापेन। कौन सा टीम से खेलते हैं, तो रेड बुल की गाड़ी चलाते हैं, ठीक है, रेड बुल की गाड़ी चलाते हैं, समझे, ठीक। अब देखिए विश्व चैंपियनशिप बनते कैसे हैं, तो विश्व चैंपियनशिप लगभग में 22-23 मुकाबला होता है फार्मूला रेस का वर्ष में, ठीक है। अभी 22 हुए थे इस वर्ष, ठीक है। तो बाईसों के बीच में से आधा से अधिक अगर आप विजेता बन जाते हैं तो इसके विश्व चैंपियन कहलाइएगा, ठीक है। पिछले आपको 2-3 साल से कौन बने थे विजेता? तो लुइस हैमिल्टन बन रहे थे, जो मर्सिडीज के गाड़ी चलाते हैं, ब्रिटेन के रहने वाले हैं। लेकिन इस बार विजेता चेंज हो गए हैं, ठीक है। कौन बने हैं? तो रेड बुल के मैक्स वर्स्टापेन बने हैं, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, समझें, याद रखिएगा ना। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। बाकी सब कौन विजेता बना, ये सब बाकू, रेड रेड बुल, ठीक है, मतलब सब चैंपियन ट्रॉफीशिप है जो वर्ष में आपको हर वर्ष एक जगह आयोजन होता है, आयोजन स्थल है। बाईस ट्रॉफी होते हैं इसमें, तब कितने ट्रॉफी होते हैं? बाईस होते हैं। बाईस हुए हैं इस वर्ष, याद रखिएगा, होते तेईस, बाईस, तेईस, बाईस, तेईस करके होते हैं, इस वर्ष बाईस हुए हैं, ठीक है। जिसमें विजेता कौन बने? तो विजेता बने आपको मैक्स वर्स्टापेन विश्व चैंपियनशिप में, और लुइस हैमिल्टन आपको पहले, इसके पहले वाले विजेता बने हैं, हमेशा रहते हैं, मास्टर की गाड़ी चलाते हैं, ब्रिटेन के रहने वाले हैं। और ये जो लुइस हैमिल्टन है, आपके लिए एक चीज इंपॉर्टेंट होगा, पीछे आगे हम लोग बढ़ेंगे तो पीडी में हमको मिल भी जाएगा, ठीक है। ये जो है आपको सौ जो थी फार्मूला रेस है उसके विजेता बन चुके हैं, रिकॉर्ड है इनका, ठीक है, सौ फार्मूला रेसों के विजेता बने हैं, ठीक। चलिए आगे हम बढ़ेंगे, शेष न्यूज आते हैं। लगता है फरवरी का हम लोग का करंट अफेयर वही दिया है, कौन कब विजेता बने हैं उससे आपको कोई मतलब नहीं है। देखिए अब दो हज़ार बाईस है, वो तो इक्कीस वाला विजेता थे, ठीक है, और बाईस जो है उसमें अब कैलेंडर शुरू हो गया है। फर्स्ट जो बहरीन में होगा, फर्स्ट वाला चैंपियनशिप याद रखिएगा कहाँ होते हैं, तो बहरीन में होते हैं। कहाँ होते हैं? बहरीन में होता है, ठीक है, फार्मूला रेस का। आप इस वर्ष कुल कितने होंगे? तो इस वर्ष कुल हो जाएंगे आपको तेईस हो जाएंगे, ठीक है, कितने हो जाएंगे? तो तेईस हो जाएंगे। ये बात आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे हम आते हैं, नेक्स्ट जो है हम, हम लोग के लिए न्यूज़ है वो आपको कब का है देखते हैं। वीडियो बहुत लंबा हो गया तो थोड़ा सा आप लोग भी रहिए, चलिए छोड़ देते हैं। जनवरी का है तो जनवरी का हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। एक वीडियो में थोड़ा सा हमको लैपटॉप चलाने में परेशानी हो रहा था, हाईलाइट करने में, ठीक, थोड़ा सा सुधार हुआ है तो अब तेज से खिंचाएगा। आप लोग इंपॉर्टेंट आपको बता रहे हैं, और वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, और बताइएगा ज़रूर कि इसमें सुधार क्या करें, अच्छा लग रहा है कि नहीं। और जो हम इम्पोर्टेंट बता रहे हैं, मोस्ट भी बता रहे हैं, उसको याद किसी तरह से आपको करना है, उसमें कोई कोताही नहीं है। चलिए ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।